Hello everyone, welcome to the Zorawar classes. आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है और हम करेंगे अपने नेक्स्ट सीडीपी के क्वेश्चंस। लास्ट वीक जो है हमने पेडागोजी का पेपर सोल्व किया था tgt का। सो, अब फिर से अपनी वही all in one series start करते हैं। कोई और पेपर मिलेगा तो उसको भी ज़रूर सोल्व करवाऊंगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के क्वेश्चंस के साथ। और ये भी मिक्स क्वेश्चंस हैं, कुछ Dsssb exams से रिलेटेड हैं, कुछ केवीएस के हैं, तो सब मिक्स ही चलेगा। ओके, जितने क्वेश्चन जहाँ से मुझे मिलते हैं बस मैं कोशिश करती हूँ उनको प्रैक्टिस कराने की। ये कहाँ से क्या मिल रहा है इससे ज़्यादा कुछ फ़र्क नहीं पड़ता। अब फ़र्क ये है कि आप लोग इन क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करें ज़्यादा से ज़्यादा। तो चलिए देखते हैं first question. Feedback and reinforcement should be given to the students by the teacher. मतलब फीडबैक जो हम कहते हैं यानी कि प्रतिक्रिया देते हैं हम, जब कोई बच्चा कुछ काम करता है उसके बाद हम उसे जो भी प्रतिक्रिया देते हैं वो फीडबैक होता है। और रीइंफोर्समेंट, इसको सुदृढ़ीकरण या फिर हम पुनर्बलन भी बोल सकते हैं, तो वो कब कब देना चाहिए मतलब टीचर को, ये है question. Immediately after the desirable behaviour seen, जैसे ही आपने देखा कि डिजायरेबल बिहेवियर आपने देख लिया है उसके बाद आपको फीडबैक देना चाहिए। सारे टीचर्स के सामने देना चाहिए, जब क्लास का कंक्लूजन हो जाए तब देना चाहिए, या फिर before the student leave for home, या फिर बच्चे के जाने से पहले देना चाहिए जब वो घर पे जाए। तो देखिए जहाँ तक फीडबैक एंड रेनफोर्समेंट की है, जब आपको लग गया कि डिजायरेबल डिजायरेबल बिहेवियर जो आप चाहते थे, वांछनीय व्यवहार आपने देख लिया है, तो आप उसके इमीडिएटली बाद फीडबैक दें। अगर बच्चे ने बहुत अच्छा किया तो आप वेरी गुड, गुड को थोड़ा सा इलेबोरेट कर सकते हैं कि आपने इतना अच्छा किया, आपके ये मूव्स बहुत अच्छे थे, आपने ये सब अच्छे से किया, और साथ ही साथ कोई रेनफोर्समेंट या पुनर्बलन भी आप दे सकते हैं। तो option number A should be the right answer. Next चलते हैं। नेक्स्ट uh, है many children like to play a game called home in kindergarten. तो बहुत सारे बच्चे जो हैं वो खेलना चाहते हैं, घर घर जो कहते हैं ना, घर घर खेलना चाहते हैं। According to Vygotsky how does a child benefit from the importance of sports. तो स्पोर्ट्स से किस तरह से एक बच्चे को बेनिफिट मिलता है वाइगोत्स्की के अकॉर्डिंग, ये आपको बताना है। The game should be encouraged as it gives the teacher a chance to assess the students. Games इसलिए एनकरेज करने चाहिए, इसलिए उनको प्रोत्साहित करना चाहिए क्योंकि वो शिक्षक को छात्रों का आंकलन करने का मौका देते हैं, या फिर खेल को प्रोत्साहित किया जाना चाहिए क्योंकि ये बच्चों को मस्ती करने का समय देते हैं। ठीक है, पहले में है कि हम असेस कर रहे हैं, दूसरे में हम एंजॉय कर रहे हैं, फन मिल रहा है थोड़ा सा। या sport should be encourage because it promotes new cognitive skills, या फिर इससे नई संज्ञानात्मक कौशल जो है उनका विकास होता है। या फिर it should not be promoted, इसको प्रमोट ही नहीं करना चाहिए क्योंकि स्लो डाउन करता है कॉग्निटिव डेवलपमेंट को। तो देखिए, तो नेगेटिव है तो इसको तो हम पहले एलिमिनेट कर देंगे। सिर्फ फन और असेसमेंट के लिए नहीं करते हैं हम, बेसिकली स्पोर्ट्स के साथ बहुत सारी नई कॉग्निटिव स्किल्स बच्चे सीखते हैं, कोऑर्डिनेट करना सीखते हैं चीज़ों को। जब एक्टिविटी खेलते हैं तो अपनी प्लानिंग करते हैं, ऑर्गेनाइज करते हैं अपने थॉट्स को, टीम में काम करते हैं और बहुत सारी चीज़ों पर काम चलता है, मतलब थिंकिंग प्रोसेस लगातार जारी रहता है। तो कॉग्निटिव स्किल्स को इन्हेंस करता है स्पोर्ट्स। तो option number three is the right answer. Next है Priya and Ananya are collaborating on a design for an ideal community. Priya और अनन्या दोनों कोलैबोरेट कर रहे हैं, यानी एक साथ मिलकर एक काम कर रहे हैं एक चीज़ पर, आइडियल कम्युनिटी के ऊपर, ठीक है, फॉर एन आइडियल कम्युनिटी। एक डिजाइन करना है उनको, आइडियल कम्युनिटी कैसी होनी चाहिए। तो उनका जो लेआउट होगा टाउन का, मतलब एक टाउन है वहां पर कैसी एक कम्युनिटी होनी चाहिए, तो उनको पांच प्राइमरी सोशल इंस्टीट्यूशंस ऐड करने ही करने हैं। सोशल इंस्टीट्यूशंस कुछ भी हो सकते हैं, वो भले ही ग्राम सभा हो सकती है या फिर कोई भी सोशल इंस्टीट्यूशंस हो सकते हैं, एनजीओज हो सकते हैं, कुछ भी। तो पांच उनको ऐड करने ही करने हैं। और मतलब ये टीचर के द्वारा इंस्ट्रक्शन है उनको कि भाई पांच आपको ऐड करने हैं, अब आप आगे देख लेना। तो इवेलुएट करो इस कंस्ट्रक्टिव अप्रोच को कि कैसे रिलेट करती है ये। तो ये proper use of constructive approach है because the students are given parameters of how to complete their design. तो ये पूरी तरह से एक कंस्ट्रक्टिव अप्रोच है क्योंकि बच्चों को यहाँ पर पैरामीटर्स दिए गए हैं कि आपको किस तरह से कैसे कंप्लीट करना है अपना डिजाइन, तो ये पैरामीटर्स। तो देखिए यहाँ पर ये पैरामीटर्स नहीं दिए गए हैं, यहाँ पर केवल उनको ये बताया गया है कि आपको एक डिजाइन करना है और पांच प्राइमरी सोशल इंस्टीट्यूशंस ऐड करने हैं। कोई सेट पैरामीटर्स नहीं है कि इस इस तरह से आप आगे बढ़ेंगे, ये चीजों को आप इंक्लूड करेंगे, केवल ये दो चीज बोली गई है। This is not a proper constructive approach because the students are being directed by the teacher's instruction. तो टीचर इंस्ट्रक्शन टीचर ने पहले दे दी तो कंस्ट्रक्टिव तो है ही ना भाई, तो ये नहीं कह सकते कि कंस्ट्रक्टिव है ही नहीं। अब बच्चे को खुद कंस्ट्रक्ट करना है अपना डिजाइन, टीचर तो इंस्ट्रक्शन देगा ही पहले कि किस पर आपको काम करना है, आपने टीचर ने इंस्ट्रक्शन दे दी, हाँ यहाँ पर बच्चे कंस्ट्रक्ट खुद करेंगे। तो ये ये कह रहे हैं, इस बी ऑप्शन में ये बोल रहे हैं कि ये रचनात्मक है ही नहीं, तो ये गलत है, ये रचनात्मक तो है क्योंकि एक प्रोजेक्ट मिला है proper. This is an excellent demonstration of the constructive approach because it directs them in learning about the five primary social institutions. तो देखिए ये बहुत ही एक्सेलेंट टाइप की कंस्ट्रक्टिव अप्रोच है क्योंकि यहाँ पर उनको डायरेक्ट मतलब उनको पांच प्राइमरी सोशल इंस्टीट्यूशन के बारे में लर्न करने को मिलेगा। तो जब वो अपनी कम्युनिटी डिजाइन करेंगे तो उनको कोई भी पांच फाइव इन सोशल इंस्टीट्यूशन ऐड करने हैं तो वो अपनी मर्जी से करेंगे और हर एक को इवेलुएट करके करेंगे, तो वो कंस्ट्रक्शन अपनी खुद करेंगे। तो ये एक्सेलेंट बोल सकते हैं इसको। आप ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर बिल्कुल सटीक जा रहा है। उसके बाद this is a good example of how the constructive approach allow for the teacher direct instruction. तो कंस्ट्रक्टिव अप्रोच इसलिए अच्छी है क्योंकि यहाँ पे टीचर डायरेक्ट इंस्ट्रक्शन दे रहा है, ये इस लिहाज से हम इसको गुड नहीं कहेंगे, है ना। यहाँ पे आ रहा है क्योंकि बच्चे पांच नए प्राइमरी सोशल इंस्टीट्यूशन के बारे में लर्न करेंगे और एक अपनी एक नई आ, समझ लेके आएंगे, मतलब एक आइडियल कम्युनिटी कैसी होनी चाहिए, कौन से पांच प्राइमरी सोशल इंस्टीट्यूशन वो ऐड करेंगे उस आइडियल कम्युनिटी में, वो देखने वाली बात होगी। तो option number three is the correct option. This question is quite confusing but option number three is the right answer. Next है a pleasant experience has a positive impact on the learning process. कि जब भी कोई प्लीजेंट एक्सपीरियंस होता है, एक सुखद अनुभव होता है, तो उसका बहुत ही पॉजिटिव इम्पैक्ट पड़ता है आपके लर्निंग पर। तो ये कौन सा थॉर्नडाइक का बेसिकली लॉ है, तो ये थोड़ा इजी क्वेश्चन है।
Law of response, quickness, practice या इफेक्ट। तो देखिए इसका जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो होगा लॉ ऑफ इफेक्ट। अगर कोई चीज आपको बहुत ही पॉजिटिव रिजल्ट्स दे रही है तो आप you are more likely to repeat that, है ना, आप चाहते हैं कि आप उस चीज को रिपीट करेंगे। अगर आपको कोई चीज़ से अप्रिशिएशन मिलता है तो ऑब्वियसली अगर आपको अप्रिशिएशन बहुत पसंद है तो आप उस चीज़ को रिपीट करेंगे, और किसी चीज़ से अगर आपको नेगेटिव इम्पैक्ट है तो आप उसको नहीं रिपीट करेंगे। तो ये इफेक्ट होता है किसी भी चीज़ का जब आप कुछ करते हैं, ठीक है। तो ये लॉ ऑफ इफेक्ट होगा। थॉर्नडाइक ने बहुत सारे अपने लॉज दिए थे तो उसमें से एक है। नेक्स्ट है select the best option to define socio cultural learning. तो सोशल कल्चरल लर्निंग को आप कैसे डिफाइन करेंगे? A student learns the social cultural norms, तो इसका मतलब ये है कि आप सोशल और कल्चरल नॉर्म्स को सीखते हैं। Learning process that challenges student to learn about culture and socio economic background of their peers, या फिर दोस्तों का जो सोशियो इकोनॉमिक बैकग्राउंड है उसको सीखते हैं, तो बिल्कुल गलत है। The impact that social culture norms have on students, या फिर सोशल और कल्चरल नॉर्म्स का बच्चे पर क्या इफेक्ट पड़ता है ये है। या फिर the idea that students environment plays a role in his और हर लर्निंग, या फिर ये आइडिया है कि बच्चों का एनवायरनमेंट जो है किस तरह से उसकी लर्निंग को इम्पैक्ट करता है। तो देखो ये भी नहीं होगा। सोशल सोशल कल्चर नॉर्म्स नहीं सीखता है। सोशल कल्चर लर्निंग का मतलब है कि जब भी बच्चा लर्निंग करता है तो जो उसका सोशल और कल्चरल बैकग्राउंड हो रहा है वो किस तरह से उसकी लर्निंग को फैसिलिटेट करता है, यानी कि वो किस तरह से उसको आ, सही बनाता है, है ना। फैसिलिटेट मतलब आसान बनाता है, सुगम बनाता है। तो option number D is the correct option. Next question की तरफ चलते हैं। The process of teaching learning should be that, the process of learning teaching learning should be such that. तो टीचिंग लर्निंग प्रोसेस किस तरह का होना चाहिए? It fulfills the physical, social and cultural preferences of all the children, instructed by the teacher, done only with intelligent students in mind, is authoritative. Authoritative नहीं होना चाहिए, सिर्फ इंटेलिजेंट स्टूडेंट्स को या उसमें रख के नहीं किया जाता और सिर्फ इंस्ट्रक्शन नहीं होती है। ऑब्वियसली यहाँ पर बच्चों की कल्चरल, फिजिकल, सोशल प्रेफरेंसेस को ध्यान में रखना जाना चाहिए, उनकी नीड्स को पूरा करने वाला टीचिंग लर्निंग प्रोसेस होना चाहिए। तो option number A is the correct option. Next है integrated curriculum for integrated teaching does not include. तो इंटीग्रेटेड करिकुलम क्या होता है? जैसे कि जब आप मैथ्स पढ़ रहे हैं अलग से, आप साइंस पढ़ रहे हैं, आप सोशल साइंस पढ़ रहे हैं, आप इन सबको इंटीग्रेट करते हो, है ना, आप इनको मिला जुला कर पढ़ाते हो। ऐसा नहीं है कि मैथ्स का साइंस से कोई संबंध नहीं है, मैथ्स का सोशल साइंस से कोई संबंध नहीं है, आप इंटर रिलेट करके एक एकीकृत करके पढ़ाने की कोशिश करते हो, ये होता है। तो इसमें क्या इंक्लूड नहीं होगा ये आपको बताना है। तो ऑप्शन है रिलेशनशिप अमंग कंसेप्ट, भाई कंसेप्ट के बीच रिलेशनशिप होनी चाहिए जब आप पढ़ा रहे हैं। Learning from text book alone, सिर्फ टेक्स्ट बुक से पढ़ाना है। Combination of subject, emphasis on project work, तो प्रोजेक्ट वर्क तो करते ही हैं हम, इंटीग्रेटेड हो चाहे कोई, कोई भी करिकुलम हो, हम प्रोजेक्ट वर्क तो हमेशा चाहते हैं कि प्रोजेक्ट वर्क हो। कॉम्बिनेशन ऑफ सब्जेक्ट्स भी ठीक है, और आप सारे कंसेप्ट्स में रिलेशनशिप भी वो करेंगे। इंटीग्रेट का मतलब क्या है, आपको मिक्स करना है चीजों को, कोई भी चीज एक मतलब अलग से ना हो कि एक उसका कोई वैल्यू नहीं है वो अलग से इंपॉर्टेंस रखती है, ऐसा नहीं होना चाहिए। आपको सारे कंसेप्ट्स को, सारे सब्जेक्ट्स को इंटीग्रेट करना है। तो यहाँ पे option number B is the correct option. सिर्फ टेक्स्ट बुक से पढ़ाना इंटीग्रेटेड करिकुलम का एक टारगेट नहीं होता है।
नेक्स्ट है the founder of behaviourism is, है ना, ये थोड़ा सा डायरेक्ट क्वेश्चन है। तो I P Pavlov, Alfred Binet, J B Watson, James, William James. तो यहाँ पर आपके सामने चार ऑप्शन है, तो बताइए कौन है फाउंडर ऑफ बिहेवियरिज्म। तो देखिए फाउंडर ऑफ बिहेवियरिज्म है यहाँ पर जे बी वॉटसन, ठीक है। Watson is the founder of behaviourism, व्यवहारवाद की जो नींव रखी थी इन्होंने रखी थी। नेक्स्ट देखते हैं नाइन्थ क्वेश्चन है, in psychological education the and training the study of nature of personality and its sorry psychological development. तो पर्सनालिटी और साइकोलॉजिकल डेवलपमेंट के नेचर को एक तरह से स्टडी करना और इन दोनों के बीच क्या रिलेशनशिप है इसको स्टडी करना, ये कौन सी साइकोलॉजी होती है, सोशल, एजुकेशनल, डेवलपमेंटल या फिर पर्सनालिटी। देखिए ये एक थोड़ी डिफरेंट ब्रांच होती है, ये क्वेश्चन मैंने Dsssb से लिया है। वहां पर हालांकि फोर्थ जो ऑप्शन था वो गलत था, उन्होंने एबनॉर्मल साइकोलॉजी दिया हुआ था, मतलब डी ऑप्शन जो था मैंने अपनी तरफ से ऐड किया है क्योंकि correct option option number D है, पर्सनैलिटी साइकोलॉजी बोलते हैं इसको। और उन्होंने दिया हुआ था एबनॉर्मल साइकोलॉजी, यानी कि एबनॉर्मल को क्या कहेंगे, असामान्य या कुछ ऐसा होता है, ठीक है। तो एबनॉर्मल तो वो होती है जब एबनॉर्मल बिहेवियर को आप स्टडी करते हो तो उसको बोलते हैं एबनॉर्मल साइकोलॉजी। वो इसका आंसर नहीं था, वो क्वेश्चन ही गलत था, तो मैंने इसको थोड़ा करेक्ट कर दिया और ऑप्शन नंबर डी आपके लिए डाल दिया यहाँ पर। अब हम देखेंगे अपना last question, which of the following theorist suggested that uh, children's thinking does not go entirely smooth। तो कौन से थियरिस्ट कहते हैं कि बच्चों की जो लर्निंग है वो स्मूथ नहीं जाती है, ठीक है। ये आपके सामने चार ऑप्शंस है, पियाजे, डेवी, वाइगोत्स्की, मारिया मोंटेसरी। मैं इस क्वेश्चन को कई बार करा चुकी हूँ और कई बार बच्चों को डाउट हो जाता है इस क्वेश्चन के ऊपर कि ये ऐसे क्यों है या वैसे क्यों है। तो मैं आपको ये बताना चाहती हूँ कि जो स्मूथ की बात करते हैं, जो कहते हैं कि डेवलपमेंट जो है एक स्मूथ प्रोसेस है, कोई रुकावट नहीं है, कोई एक पर्टिकुलर स्टेज नहीं है, आप लगातार बस धीरे धीरे ग्रेजुअली आप ग्रो करते जाएंगे, वो स्टेजेस नहीं देते हैं। तो कौन कौन स्टेज नहीं देते हैं? जॉन डीवी स्टेजेस की बात नहीं करते हैं, वाइगोत्स्की स्टेजेस की बात नहीं करते हैं, मारिया मोंटेसरी जो है वो स्टेजेस की बात नहीं करती है। इन सब के अकॉर्डिंग डेवलपमेंट जो है बहुत ग्रेजुअली होती है, धीरे धीरे होती है और उसमें कोई ऐसी स्टेज जैसी पर्टिकुलर नहीं होती कि भाई इतने से एज, इतने एज ग्रुप के बच्चों में ये चीज़ें दिखेंगी फिर एकदम से दूसरे स्टेज में चले जाएंगे, ऐसी बात नहीं करते। लेकिन पियाजे स्टेजेस की बात करते हैं कि स्टेजेस में डेवलपमेंट पड़ती है, हर स्टेज के अपने कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं, अपने कुछ डायलेमाज होते हैं, वो उनको केटर करते हैं, उसके बाद वो आगे बढ़ते हैं। तो इस तरह से, और बीच बीच में कुछ कुछ रुकावटें होती जाती हैं, हर स्टेज की अपनी प्रॉब्लम्स होती हैं। तो ये बात करते हैं जीन पियाजे कि वो स्मूथ प्रोसेस नहीं है। और एक क्वेश्चन जो डाउटफुल था, सर्वे वाला आई थिंक क्वेश्चन था, लास्ट टू लास्ट वीडियो में था, उस क्वेश्चन ये था कि which of the following methods the existing knowledge is used to draw conclusions, कुछ ऐसा था। तो वहां पे कुछ कमेंट देखे थे, किसी को प्रॉब्लम थी शायद, है ना। लास्ट टू लास्ट वीडियो का सिक्स्थ क्वेश्चन था। तो देखिए उसमें मैंने सर्वे मेथड बताया था कि आप कंक्लूजन ड्रॉ करते हैं। देखो क्या होता है ना, सर्वे के थ्रू हम फैक्ट्स इकट्ठे करते हैं, है ना। फैक्ट्स क्या होते हैं, रॉ फैक्ट्स जो भी आपके सामने आते हैं।
जब आपके सामने जस्ट फैक्ट्स होते हैं तो आप उस पर कोई ध्यान नहीं देते। अगर जो फैक्ट आया 15 अगस्त जो है इंडिपेंडेंस डे है, एज इट इज है, ये फैक्ट हो गया। लेकिन इंफॉर्मेशन बनती है उसके बाद। इंफॉर्मेशन जब बनती है जब आप इन फैक्ट्स के साथ आप एक नॉलेज डाल देते हैं, आप एक कंक्लूजन निकालते हैं, आप इन फैक्ट्स को जो है मीनिंगफुल बनाते हैं, तब वो इन्फॉर्मेशन बनती है, तब वो हमारे सामने आती है। अब हमें पता है कि 15 अगस्त जो है इंडिपेंडेंस डे, 15 अगस्त जो मनाए जाते हैं दोनों, ठीक है, मतलब इंडिपेंडेंस डे जो 15 अगस्त को सेलिब्रेट किया जाता है, ये फैक्ट है। लेकिन इसका मीनिंग क्या है, जब आप इस मीनिंग के पीछे जाएंगे तो वो मीनिंगफुल इंफॉर्मेशन जब आपके पास, मतलब मीनिंगफुल फैक्ट जब आपके पास जाएगा, वो इंफॉर्मेशन बन जाता है कि भाई इसलिए करते हैं क्योंकि ये हुआ था उस दिन। तो अब ये फैक्ट नहीं रहा, अब ये इंफॉर्मेशन बन जाती है। तो सर्वे मेथड में क्या होता है कि आप पहले फैक्ट्स कलेक्ट करते हैं, फैक्ट्स कलेक्ट करने के बाद आप अपने कंक्लूजन बनाते हैं कि ये ये चीज इस तरह से थी, ये चीज इस तरह से, से थी, इसलिए ये फैक्ट्स हुए, इसलिए ये चीज आई है, है ना। तो आप क्या करते हैं, फैक्ट्स को जब आप मीनिंग दे देते हैं तो वो इंफॉर्मेशन बन जाती है। और सर्वे में आप पहले फैक्ट्स पर काम करते हैं, उसके बाद उनको मीनिंग देने के बाद जब आप पब्लिक के सामने लेकर आते हैं कि हमने ये सर्वे किया था, इसमें ये चीजें निकल कर आई, ये इसलिए निकल कर आई क्योंकि ये पॉसिबल रीजंस थे या फिर जो भी थी, तो तब वो इन्फॉर्मेशन बनती है। तो उस सिक्स्थ क्वेश्चन का option number D E correct रहेगा। जहां तक उसके अदर मेथड्स की बात थी, कुछ लोग कह रहे थे कि इंडक्टिव रीजनिंग मेथड हो सकता है, डिडक्टिव रीजनिंग मेथड हो सकता है, तो वो मेथड्स नहीं होंगे। वहां पर आपको जो एग्जिस्टिंग नॉलेज है, यानी कि एग्जिस्टिंग नॉलेज मींस आपके पास जो फैक्ट्स हैं उनसे आपको कंक्लूजन्स निकालने हैं, वो आप सर्वे मेथड में करते हैं। इंडक्टिव डिडक्टिव में आप ये नहीं करते हैं। इंडक्टिव डिडक्टिव जो चीजें हैं वो अलग चीजें होती हैं सर्वे से, ठीक है। तो वहां पर क्वेश्चन ये था, तो ऑप्शन नंबर डी ही सही होगा उसका। ओके, एंड uh, बाकी चीजें यही हैं। थोड़ा सा अपना भी ध्यान रखिए सेहत सेहत का भी, क्योंकि बहुत सर्दी हो रही है आजकल। तो गाइज जितनी भी कोशिश पूरी होती है कि आपको डेली वीडियोस मिले, लेकिन हो जाता है कई बार थोड़ा स्केड्यूल टाइट हो जाता है, फिर स्कूल्स भी ओपन हो चुके हैं तो थोड़ा सा प्रॉब्लम है कुछ चीज़ों में। ओके, एंड अपनी मेहनत जो है जारी जारी रखिए, क्योंकि जो कोर्स है उस पर अलग से काम चल ही रहा है, उसमें कोई वो नहीं होगा। और I hope कि आपका जो वैकेंसी का एडवर्टाइजमेंट है वो जल्दी से जल्दी आ जाए। होपफुली uh, आ जाएगा तो शायद आप में एक नया मोटिवेशन आएगा, इंट्रिंसिक मोटिवेशन शायद डेवलप हो जाए आप लोगों में कि चलो फाइनली अब वैकेंसीज आ गई हैं। So hope for the best. और थोड़ा थोड़ा अपनी तैयारी को जो है आप जारी रखिए ना, मतलब इसको एकदम से रोकिए मत, बिल्कुल ऐसा ना हो कि छः महीने बाद नोटिफिकेशन आ रहा है तो आपको फिर से दोबारा से शुरू करना पड़े, क्योंकि जब आप तैयारी रोक देते हैं तो आपको फिर से शुरू करना पड़ता है। जब आप छः महीने पहले जैसे थे ना, वहीं से आपको फिर से स्टार्ट करना पड़ेगा। मतलब तो कोशिश ये रखो कि छः महीने या दो महीने जितने में भी अगर आपका नोटिफिकेशन आता है तो आप थोड़ा कंसिस्टेंसी रखें कि आप जो है एकदम से भूल ना जाए सब कुछ। सो, इसीलिए है कि आप थोड़ा थोड़ा डेली पढ़ें। Thank you for watching the Zorawar classes.